नमस्कार आप देख रहे हैं विरा 24 न्यूज मैं स्वाती रीवा सहर के महिया थाना छेटर के हॉस्पिटल चौक गोपाल मीडिकल के पास संचालित फरजी पैथोलोजी पर प्रसासन ने दबिश दी है यह पैथोलोजी सुपर इस्पेसलिटी अस्पताल के डॉक्टरों के संदक्षण में चल रही थी जिला प्रसासन की तरफ से नायब तहसीरदार यती सुकला एवं डॉक्टरों की टीम ने कारिवाही की है आपको बता दे कि रिवस जिले में लगातार फरजी पैथालोजी की सुचना प्रसासनिक अधिकारियों को मिल रही जिसके बाद प्रसासनिक अमला हरकत में आ गया है और सहर में संचालिस ऐसे फरजी पैथोलोजी को टार्गेट करके उनके खिलाफ कारिवाही की जा रही है तरसासन की कारिवाही से रिवस सहर में हरकम मच गया है आपको बता दे कि डॉक्टरों की टीम एवं तरसासनिक अधिकारी द्वारा कारिवाही करते हुए अवैद रूप से संचालिस पैथोलोजी को सीज कर दिया गया है और जिले में जिनकी सूचना सामने निकल कर आएगी उनके खिलाफ भी कारिवाही की जाएगी फिलहाल सीज की कारिवाही से रिवा में हरकम मच गया है परजी क्लीनिक एवं पैतोलोजी संचालित करने वाले लोकों के खिलाफ जल्दी चिला प्रसासन के दौरा आगामी दिनों में कारवाई की जाएगी परजी क्लीनिक को सीज़ करने के बाद प्रसासनी कठिकारी नायप तहसीलदार यतीर सुकला के दौरा बताया गया कि रीवास सहर के गोपाल मेडिकल के पीछे सूचना मिली थी कि फरजी पैथोलोजी का संचालन किया जा रहा है यहाँ पर टीम का गठन करके मौके पर देखा गया तो सूचना सही मिली जिस पर कारिवाही करते हुए फरजी पैथोलोजी को सीच कर दिया गया है और आगे की कारिवाही की जा रही है कि वेरे बाद साथे एक साथे एक सीच मिली झाना साथie? क्वें एक सैने की कि एक सैने की एक पर कह सब एक साया है पाला तो happens यह इंद्रा मार्केट में गोपाल मेडिकल के पीछे डाक्टर डाइगनोस्टिक करके हमको सिखायत परात हो रही थी कि जिला प्रसासन को कि यह जो पैथलोजी है यह अवैद रूप से संचालित है और किसी भी पैथलोजिस्ट के यहां रेजिस्टेशन नहीं है और साथ में जो यह दुकान है सा पैथलोजी वो भी अवैद रूप से बीना रेजिस्टेशन के ही संचालित हो रही थी पर आपकर के दॉक्टर स्टीन तरह दीएचो बन डीएचो टू के द्वारा यहां पर हम लोगे द्वारा सहीं तरूप से जाच की गए इसमसे सिकायत को सही पाये गया है हाँ अभी मौके से जो यह लड़के हैं यहां पर वो डॉक्टर का नाम ले रहे हैं कि कोई डॉक्टर है सुपरेस्पेसेंटिक हॉस्पिटल में डॉक्टर सदाम करके उनका नाम बताया जा रहा है मौके पर उनको बुलाए गया उन्हीं सभी पूस्ता जारी है कैसे किस अधार पर यह पत्राजीर सद्जालित है उनको जब्त कर रहे हैं और उस पर डॉक्टर सुमन से हम आगे चलके के इस पर पूस्ताच करेंगे कि उनकी द्वारा इस पर कैसे जांच की जा रही है कैसे अपने हस्ताचर की जा रहे है